नमस्कार जी, मैं हूं पुनीत। आप देख रहे हैं Astro OPD. इसी प्रोग्राम में आपका तहे दिल से स्वागत करते हैं। एक बार फिर से हाजिर हैं आपके सामने और बात हम आज क्या करेंगे, बात हम करेंगे बड़ी ही इम्पोर्टेंट बात, हम करेंगे बहुत ही ख़ास बात, हम करेंगे आपसे जुड़ी हुई, हमसे जुड़ी हुई सवाल हम करेंगे Sunil ji से। लेकिन उससे पहले हम बताएंगे कि नीचे ये जो नंबर लिखे हुए हैं ये इस वजह से लिखे हुए हैं ताकि आप फ़ोन कर सकें, अपॉइंटमेंट ले सकें, टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन करती हैं, कहीं अमेरिका, दुबई कहीं भी रहते हैं तो इसी नंबर पे फ़ोन करके आप कॉल कर सकते हैं और आपकी गुड लक रिपोर्ट के लिए भी यही नंबर है। फिर इसके बाद टिप ऑफ द डे भी आपको बताई जाएगी, लेकिन उसके लिए आपको अंत तक इंतज़ार करना पड़ेगा क्योंकि टिप तो अंत में होती है। बाकी जो एपिसोड होता है वो फुल ऑफ उपाय एपिसोड होता है। तो बहुत सारे जो लोग हैं, जैसे हमने अक्सर कहते हैं कि परिवार बढ़ रहा है, तो बढ़ना ठीक है, लेकिन हमेशा थोड़ी सी इंट्रोडक्शन ज़रूर देते हैं कि जो पहली बार भी एपिसोड देख रहे हों तो उनको ऐसे लगे कि वो भी परिवार का ही हिस्सा हैं। सो आप सबको वेलकम, नए लोगों को भी और जो जुड़े हुए हैं बहुत वक्त से उनको भी। तो आज हमने बात करनी है योगों पे। जैसे जब योग की बात आती है तो डराने वाला योग एक दिमाग में आता है कि ऐसे लगता है काल सर्प योग, फिर उसके बाद वो Gaj kesri yog, कुछ एक मेरे को तो सारे नहीं पता, लेकिन इतना ज़रूर पता है कि सवाल क्या करना है कि अच्छे योग कौन से होते हैं और बुरे कौन से होते हैं। सवाल करते हैं, स्वागत करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है Sunil ji.
नमस्ते जी, नमस्कार।
Sunil ji, जब हम योगों की बात करते हैं तो अक्सर हम कैटेगरीज में बांट देते हैं उनको, ये अच्छे वाले हैं, ये बुरे वाले हैं। तो अच्छे कौन से होते हैं, बुरे कौन से होते हैं, और जो बुरे होते हैं वो कितना बुरा कर जाते हैं, जो अच्छे होते हैं वो कितना अच्छा कर, जा, कर जाते हैं।
पुनीत जी, योगों की बात करूं तो कुछ बड़े कॉमन योग हैं, लोगों ने सुने भी होंगे। Gaj kesri yog जैसे आपने बोला, Budh Aditya yog, मालव्य योग, और बुरे योगों में सबसे ज़्यादा महान योग है हमारा कालसर्प योग और गुरु चंडाल दोष जिसको बोल दिया जाता है। पर मेरी सोच थोड़ी डिफरेंट है इन योगों के ऊपर। मैं Gaj kesri yog को, Budh Aditya yog को या मालव्य योग को, ऐसे योगों को एक नॉर्मल योग मानता हूँ। क्यों? उसका कारण जान, मैं उसको आपको रीज़न बताऊंगा कि कारण क्या है इसके पीछे। Gaj kesri yog अच्छी केंद्र में बन जाए, बड़े अच्छी राशि में बन जाए तो इंसान सोने का चम्मच लेके पैदा होता है। लाइफ हैपनिंग नहीं होती। क्यों? हैपनिंग लाइफ किसकी होगी? जो अपने आप को बनाएगा, जो अपने आप को क्रिएट करेगा, इसका नेम फेम होगा खुद के बलबूते पे। और जितने भी लोग ज़्यादा मशहूर हुए हैं उनकी कुंडली में नेगेटिव योग ज़्यादा थे, जिसको लोगों की भाषा में नेगेटिव योग कहा जाता है। मेरे रिसर्च में, मेरे टेन्योर में मैंने जितना काम किया Astrology में, आज तक कर रहा हूँ, मैंने ऐसे लोगों को ऊपर जाते हुए देखा जिनकी कुंडली में सर्टन खराब योग ज़्यादा थे। साढ़े सती लगी हुई थी, ढैया चल रहा था, लोगों ने राइज किया।
सो Gaj kesri yog सोने का चम्मच लेके इंसान पैदा हुआ। कुछ ज़्यादा ज़िंदगी में कुछ करने की ज़रूरत है नहीं है, क्योंकि हर चीज़ तो आपको तैयार मिल रही है। ऐसे घर में पैदा हुआ इंसान कि किसी चीज़ की कमी नहीं है, स्मूथनेस ही बहुत है लाइफ में, लाइफ में कोई ट्रबल नाम की चीज़ ही नहीं है। नॉर्मल ट्रबल सब हर इंसान की लाइफ में होते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं है, हर्डल नहीं है, स्ट्रगल नहीं है, कड़कती धूप में जाके मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, दूर देश में जाके सेटल होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि घर के अंदर सारा कंफर्ट है। अब एक एक इंसान हो जो इंडस्ट्रिस्ट हो, उसके बच्चे को स्ट्रगल करने की ज़रूरत क्या है? उसको तो बस उतना स्ट्रगल करना है कि काम समझ आ जाए, उस काम को बैलेंस कर ले, उस गद्दी को संभाले, उस सीट को संभाले जो फादर ने मेंटेन की हुई है। वो पैदा होते हैं इन अच्छे योगों को, जिसको हम अच्छे योग कहते हैं, उनमें पैदा होते हैं, जिसमें करना कुछ नहीं है, बस जो विरासत है उसको संभालना है। ये भी बहुत बड़ा काम है विरासत संभालना भी, कि लोग इसको भी नहीं संभाल पाते, उजाड़ देते हैं। सो विरासत को संभालना, अच्छे योग कुंडली में मिले हैं, अच्छे अच्छा परिवार मिला, अच्छा घर मिला, एक फुलफिल परिवार मिला, एक वेल बीइंग परिवार मिला, तो हर चीज़ जो है कदमों में है, हर चीज़, हर कंफर्ट कदमों में है। सो मैं इसको एक नॉर्मल योग मानता हूँ, क्योंकि ये बड़ी नॉर्मल सी नाइन टू फाइव वाली कुंडलियाँ हैं। सुबह नौ बजे पे काम के पे गए, पाँच बजे छुट्टी करके घर पे आ गए, यही ज़िंदगी है, ये नॉर्मल ज़िंदगी है। सो ये एक नॉर्मल योग है। योग हैपनिंग कौन से हैं? कालसर्प योग, चंडाल योग, राहु गुरु कॉम्बिनेशन, शनि राहु प्रेत यो, योग कॉम्बिनेशन। मल्टी मिलियनियर जो हुए हैं वो शनि राहु में भी हुए हैं और बड़े अच्छे हुए हैं। मेरे नोटिस में भी हैं बहुत सारे लोग ऐसे। कुंडलियां ये याद रह जाती हैं, ऐसी कुंडलियां जो अजीब योग वाली होती हैं, कुंडलियां याद रह जाती हैं। केतु चंद्रमा कॉम्बिनेशन, जिद से आगे बढ़ जाना, सूर्य पीड़ित हो जाना, नीच का सूर्य लेकिन फेम बहुत। कोई भी आम Astrologer, आम जो रिसर्च नहीं करता, जिसने थोड़ा सा पढ़ा हुआ है, वो क्या करेगा, सूर्य नीच के हैं, आपकी जिंदगी में तो फेम ही नहीं है, आपको जिंदगी में राइज नहीं कर सकते। ऐसे लोग ईगो पे ले लेते हैं बात, राइज कर जाते हैं। एक आइडिया क्लिक करने की जरूरत होती है बस। इसने मुझे बोला तो बोला कैसे, ईगो हर्ट होगी मेरी, अब मैं इसको करके दिखाऊंगा। जिद, ये जो नेगेटिव योग जिसको बोला जाता है, ये एक्चुअली जिद होती है। और जो इस जिद में आगे काम कर जाता है इंसान, वो इंसान अपने आप को, वो इंसान फेमस होता है, फिर उसको खुशी होती है कि मैंने अपने बलबूते पे कुछ किया। ये फर्क है अच्छे और बुरे योग में। अब राहु शनि कॉम्बिनेशन मल्टी मिलियनियर बनाता है। जिनकी कुंडली में है वो आप चेक कीजिए, आप कहेंगे अभी तो कुछ भी नहीं हुआ, अभी तो कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन एक सही पाथ आपको मिलना जरूरी है। यही कॉम्बिनेशन बैड खराब राशि में बना हो, जो इनकी एंटी राशियां हो, यही योग डुबा भी देता है। Gaj kesri yog कुंडली में बहुत अच्छी राशि में बना हो तो इंसान को कंफर्ट लाइफ में मिलता है, कुछ ज़्यादा करने की जरूरत नहीं पड़ती, हर चीज़ परोसी हुई मिलती है। लेकिन ये कॉम्बिनेशन अगर बैड अवस्था में हो तो भी लाइफ मिजरेबल रहती है। ये ज्योतिषी देखेगा, ये Astrologer देखेगा कि कॉम्बिनेशन कैसा है और इसका रिजल्ट क्या रहेगा। लेकिन यहां मैं आपको समझा रहा हूं कि एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला दिमाग में मत रखिए कि Gaj kesri yog है तो ये बच्चा बहुत राइज कर जाएगा, इसकी कुंडली में तो प्रेत योग है तो ये तो कुछ करेगा ही नहीं, ऐसा नहीं है।
जितने कुंडलियां मैंने काल सर्प योग की देखी हैं, इन सब के नाम हैं, सभी वर्ल्ड फेमस हैं। मनमोहन सिंह हमारे एक्स प्रधानमंत्री, सचिन तेंदुलकर काल सर्प योग, लता मंगेशकर काल सर्प योग। अगर काल सर्प योग था तो फिर ये फेम, इनको फेम कैसे मिला? इतना फेम, वर्ल्ड फेम कि दुनिया का बच्चा बच्चा जानता है इनका नाम। सो, ये कॉम्बिनेशन मेरे हिसाब से अच्छे कॉम्बिनेशन है, क्योंकि जिद, हट, डेडिकेशन, फोकस स्ट्रांग कर देती हैं ये चीजें। छोटे छोटे उपाय होते हैं इसको थोड़ा सा बैलेंस करने के लिए, वो अलग बात है, लेकिन ये कॉम्बिनेशन अगर मैं बड़े दायरे में देखूं तो ये लोग ही ज़्यादा राइज किए हैं, इन्होंने नेम एंड फेम कमाया है जिनकी कुंडली में बैड Yogas हैं, क्योंकि इनकी लाइफ में स्ट्रगल रहती है, स्ट्रगल करके ही वो इंसान आगे बढ़ता है। स्ट्रगल होने की वजह से जब तक अंदर आग नहीं जलेगी तब तक आप कुछ नहीं कर पाओगे। मेरे को ज्योतिष का बहुत ज़्यादा कह लीजिए कि कीड़ा था, बहुत कीड़ा था मेरे को, तो मतलब मेरी नींद भी खराब रहती थी कि मुझे ये सीखना है, सीखना है, सीखना है, सीखना है, सीखना है। वो फोकस, वो डेडिकेशन, वो आग, वो कीड़ा होना ज़रूरी है किसी भी काम में हो। पता है मुझे डॉक्टर बनना है तो मुझे बनना है, वो कीड़ा होना बड़ा ज़रूरी है। दिमाग में है। एक होता है धक्का मार के किसी को कुछ बनाना, एक होता है सेल्फ मेड होना। सेल्फ मेड के केस में इंसान के अंदर आग जलनी बड़ी ज़रूरी होती है, और कईयों के अंदर होती है कि कैसे भी करके ये मुझे ये काम करना है, यूपीएससी क्लियर करनी है तो सर करनी है, जैसे मर्जी करनी है, जज बनना है तो बनना है, उस सीट पे बैठना है तो बैठना, क्योंकि उसको दिन रात वो चेयर दिख रही है, दिन रात वो पावर दिख रही है, उसके दिमाग में इंसान के कुछ नहीं है सिवाय उस फोकस्ड एरिया के। सो ये योग, ऐसे योग जो हो जाते हैं, मैं इन योगों को बड़ा पॉजिटिव वे से लेता हूं, क्योंकि ये कुंडलियां कुछ ना कुछ करती हैं, ऐसे इंसान कुछ ना कुछ करते हैं, ऐसे इंसान राइज करते हैं, नेम एंड फेम कमाते हैं, वर्ल्ड में नाम फेमस हो जाता है। सो स्ट्रगल के पीछे सक्सेस डेफिनेटली होती है। फेलियर किनके होते हैं? जो पीछे हट जाते हैं, जो डेडिकेटेडली उस चीज़ से पीछे हट के विड्रॉ कर जाते हैं, वो फेलियर हो जाते हैं। किस्मत साथ ना दे, फेलियर हो जाते हैं। किस्मत साथ देनी बहुत ज़रूरी है। क्रिकेट तो अब हर इंसान खेलता है, लेकिन हर इंसान सचिन तेंदुलकर नहीं बन सकता, हर इंसान एम एस धोनी नहीं बन सकता। लोग, बहुत लोग सिंगिंग भी करते हैं, हर इंसान लता मंगेशकर नहीं बन सकता। नो डाउट डेस्टिनी जो है वो पार्ट बहुत ज़रूरी है, किस्मत बहुत ज़रूरी है, ईश्वर का आशीर्वाद, ब्लेसिंग्स बहुत ज़रूरी हैं ऐसे केस में। लेकिन अगर ये ब्लेसिंग्स मिल जाएं आपको, आपके अंदर आग जलती हो, उस वो कीड़ा इंसान के अंदर हो, इंसान बन जाता है, कुछ ना कुछ कर लेता है। सो, ये योग बुरे योग नहीं है।
इसके ऊपर स्टडी की जाए, रिसर्च की जाए, तो आप खुद देखेंगे कि ये योग बहुत अच्छे से काम करते हैं। ये नॉर्मल योग नहीं है, नाइन टू फाइव वाली कुंडलियाँ नहीं है ये, ये राउंड द क्लॉक काम करने वाली कुंडलियाँ हैं। क्योंकि ये कीड़ा जब जल इंसान के अंदर जागता है ना, ये सर्टन कॉम्बिनेशन की वजह से जागता है। ये कॉम्बिनेशन है, किसी ने कुछ बोल दिया, हट लग गई है, अब इसको पूरा करना है। सो, बिल्कुल ब्लाइंडली बच्चे की कुंडली देख के घबरा मत जाइए, क्या जाइए, या किसी की कुंडली देख के घबरा मत जाइए कि ये इसकी कुंडली में तो ये योग बना हुआ है तो ये पता नहीं है क्या क्या हो जाएगा इसका, ऐसा नहीं है। सो, ये हैपनिंग कुंडलियाँ होती हैं, रिसर्च का, रिसर्च की, रिसर्च में यूज़ की जाती हैं ऐसी कुंडलियाँ कि इस, ये इंसान राइज कैसे किया, वो राइज के पीछे ऐसे कॉम्बिनेशन निकल आते हैं जो नेगेटिव, जिसको सामाजिक तौर पे नेगेटिव एस्ट्रोलॉजर्स बोल देते हैं। मेरी सोचनी थोड़ी सी इससे डिफरेंट है कि ये वो योग नहीं है, ये अच्छे योग हैं जो काम आते हैं, जो ना इंसान को नेम फेम सब कुछ देते हैं।
तो Sunil ji, आपने बात की साढ़े की और ढैये की, तो उसके बारे में कुछ और एक्सप्लेन कीजिए, कुछ और बताइए।
जी जी, साढ़े सती और ढैया चंद्र से देखा जाता है। चंद्र के पास से शनि का जब गोचर होगा साढ़े साती कहलाएगी। चंद्र से अष्टम होंगे शनि, चौथे होंगे अष्टम होंगे गोचर में, तो ढैया कहलाएगा। अब ऐसे लोगों की लाइफ में एक दौर आता है, अपने का और पराये का फर्क पता लगता है, क्योंकि प्रैक्टिकल चीज़ें इंसान के सामने आती हैं। प्रैक्टिकल चीज़ें, एक इंसान ना हवा में घूम रहा होता है या उनके ख्वाब हवा में घूम रहे होते हैं कि मेरे साथ तो दुनिया खड़ी है, मेरे साथ तो ये भी खड़ा है, वो भी खड़ा है, जिसको आवाज़ लगाऊंगा वो इंसान खड़ा होकर मेरी हेल्प कर देगा, मदद कर देगा। ढैये में और साढ़े सती में ज़्यादा तौर पे मैंने जो मैंने देखा, ऐसे केस में आपको अपने और पराये का एहसास होता है, क्योंकि ये थोड़ा सा हार्ड वक्त होता है, कहीं ना कहीं मेंटल प्रेशर रहता है इस पीरियड में, क्योंकि चंद्रमा डैमेज चल रहे होते हैं, थोड़े वीक चल रहे होते हैं, क्योंकि शनि अंधेरा है और अंधेरे अंधेरे में हर इंसान को डर लगता है। अंधेरे में बड़े बड़े जो योद्धा भी होते हैं वो भी डर जाते हैं अकेले। तो डर, अंधेरा बहुत बड़ा डर है और चंद्रमा मन है आपका। अंधेरा जब गोचर करेगा मन के ऊपर से तो डर जायज़ है, लगेगा ही लगेगा। सो ये डर की स्थिति बनाते हैं, मानसिक परेशानी की स्थिति बनाते हैं। आ, कुछ जिस जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें, उसमें हर्डल्स इंसान को फील होती हैं, क्योंकि लिक्विड मनी भी डिस्टर्ब हो जाएगी हो जाएगी इसमें। लिक्विड मनी आपका जो पैसे का फ्लो आ रहा है वो भी आपका डिस्टर्ब होना शुरू हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं मन के अंदर एक डर और भय की स्थिति पैदा हो जाती है। सो साढ़े सती में आप जब किसी को आवाज़ लगाएंगे, वो इंसान जिसके लिए आप बहुत भरोसा करते थे वो इंसान साथ देगा या नहीं देगा, ये आपको साढ़े सती के टाइम पे बिल्कुल क्लियरली पता चलता है। बड़े बड़े कहने कहाने वाले लोग भी पीछे हट जाते हैं। किसी से मदद मांग के देखिए साढ़े सती में, आपको आपकी रियल रिश्तेदारी समझ आ जाएगी कि रिश्तेदारी होती क्या है। आपका रियल रिश्ता समझ आ जाएगा, जिस रिश्ते को बहुत तवज्जो दी थी आपने किसी टाइम पे या आपने किसी की मदद की थी, आप उसको चेक करके देखिए साढ़े सती के पीरियड में आवाज़ लगा के हेल्प मांग के देखिएगा। प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ, सच्चाई वाली बात कर रहा हूँ, चेक करके देखिएगा, आपको समझ आ जाएगी कि रिश्तेदारी या जो रिलेशन में आप थे वो कितना सही था, कितना गलत था। नो डाउट अगर अच्छा हुआ तो आपको हेल्प करेगा करेगा, लेकिन जिसके मन में कुछ और होगा और वो आपके पीठ पे कुछ और बता रहा होगा, वो इस पीरियड में आपको पता लगेगा कि होगा क्या, करेगा क्या, वो खड़ा होगा इंसान या नहीं खड़ा होगा, हेल्प करेगा या नहीं करेगा। ये रियल टाइम होता है, प्रैक्टिकल टीचिंग का टाइम है। शनि टीचर है बहुत बड़े, शनि सबक सिखाते सिखाते हैं।
इंसान को सबक सिखाने का जो डिपार्टमेंट मिला है या किसी को भी सबक सिखाने वाला डिपार्टमेंट जो मिला है वो शनि को मिला है। इसीलिए हम किसी भी देश का न्याय सिस्टम उसका सबसे बड़ा जो धरोहर होती है, क्योंकि दंड अधिकारी जो होते हैं वो असाइंड होते हैं, शनि दंड अधिकारी हैं। जब कोई इंसान कोई भी किसी तरह का भी कर्म खराब करता है, क्राइम करता है, गलत काम करता है, तो उसको पुलिस पकड़ के, मंगल पकड़ के शनि के आगे प्रेजेंट करती है कि इसने ये किया किया है, जो हमारे संविधान के अंदर, जो हमारी इंडियन जो हमारी जुडिशरी में या हमारे भारत की जुडिशरी में या किसी की भी जुडिशरी में जो नॉर्म्स है, जो उसकी सज़ा लिखी हुई है, उसके बिहाफ पे उसको सज़ा मिलती है। इसीलिए शनि को दंड अधिकारी कहा गया है। शनि टीच करते हैं, लेसन देते हैं, तूने ये कर्म किया, अब तेरे को भोगना पड़ेगा। एक इंसान सारी ज़िंदगी खराब कर्म करता है, साढ़े साती आती है, साथ में सारे रिजल्ट आने शुरू हो जाते हैं। एक इंसान ने बहुत लोगों की हेल्प की होती है, बहुत लोगों की हेल्प की होती है और खुद भी शायद खाना ना खाए, लोगों को खिलाया होता है, तो साढ़े साती में उसको उसका रिजल्ट मिलता है, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है, क्योंकि कर्म का बैलेंस हो रहा है ना, बैलेंस हो रहा है, कर्मों का बैलेंस हो रहा है, उसकी सज़ा या उसकी आपको उसका जो प्राइज है वो मिल रहा है, आपको इनाम मिल रहा है। अच्छा किया है तो अच्छा मिलेगा, बुरा किया है तो बुरा मिलेगा। साढ़े साती हमेशा गलत नहीं होती, ढैया हमेशा खराब नहीं जाता। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि कई लोग साढ़े साती में राइज किए हैं और अच्छे राइज किए हैं, और ढैये में भी कई लोगों के जिनके काम बंद थे उनके काम शुरू हुए हैं ढैये में या शनि की साढ़े साती में। सो ब्लंटली आंखें बंद करके एक ही डेफिनेशन में किसी ग्रह को डिफाइन कर देना गलत हो जाता है। स्टैंडर्ड फॉर्मूले से बाहर आना पड़ेगा, किताबों से बाहर आना पड़ेगा अगर Astrology करनी है तो। बुकिश नॉलेज से Astrology नहीं होगी। बुकिश नॉलेज इंफॉर्मेशन तो बहुत अच्छी देती है, लेकिन जब तक आप इंप्लीमेंट करके उसकी प्रैक्टिस ना करेंगे आप कुछ नहीं कर सकते, आपकी Astrology काम नहीं आएगी। एक सर्जन जब जब सर्जरी का कोर्स करके सर्जन बनता है या वो जब पेशेंट का इलाज शुरू करता है तो पहली बार तो उसको भी बहुत डर लगता होगा, लेकिन जैसे जैसे उसकी प्रैक्टिस होती जाती है वो रूटीन के काम हो जाते हैं। सर्जरी ऐसा हो जाता है जैसे कोई कपड़ा सिलना होता है आसानी से। सो, किसी को सिंगल तराजू में तोल देना कि शनि साढ़े सात आएगी ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, फलाना हो जाएगा, ढमकाना हो जाएगा, ऐसा नहीं है। राहु की दशा में ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ऐसा नहीं है। ये कुंडली टू कुंडली वेरी है, कुंडली टू कुंडली ये फ़र्क पड़ता है, इंसान टू इंसान फ़र्क पड़ता है, कौन कैसे कर्मास कर रहा है। कई लोग बहुत अच्छे कर्म करते हैं लेकिन पीठ पीछे उनको पता है कि वो बुरे कर्म कर रहे होते हैं। समाज को दिखाने के लिए बहुत अच्छे होंगे, पीछे से लेकिन कुछ और गड़बड़ करी होती है उन्होंने, उनका नेचर कुछ और होता है, बिल्कुल डिफरेंट होता है। और कई लोग अप फ्रंट पे अच्छे काम करते हैं, पीछे भी अच्छे काम करते हैं, समाज की नज़रों से दूर रह के भी अच्छे काम करते हैं, तो उनको डरने की जरूरत नहीं होती है। खास करके शनि की साढ़े साती में, दशा में, ढैये में उनको डरने की जरूरत नहीं है। डरे सिर्फ वो जो, क्योंकि छुप के आप काम जो कर रहे हो उसको और कोई देखना देख रहे हैं या नहीं देख रहा, शनि देख रहे होते हैं। शनि का के पास सब आपका जो हिसाब किताब है वो नोटेड होता है। तो जब उनका प्रेजेंट टाइम आता है तो इंसान को कर्मों की सज़ा मिलती है, ये इस पर कोई दो राय नहीं है, डेफिनेटली मिलती है।
तो एक एक योग के बारे में आपको बहुत ही गहन तरीके से बताया गया है। कोशिश करेंगे अगला सवाल भी लें, लेकिन पहले गुड लक रिपोर्ट की बारी है। जो लकी व्यूअर हैं वो हैं समृद्धि और इनकी उम्र है छत्तीस साल, दिल्ली से हैं ये। कह रहे हैं कि कह रही हैं कि मैं बहुत परेशान हूँ, पति पे शक है और वो शक जो है वो विश्वास के बहुत करीब है। कह रही हैं कि कैसे पता करूँ कि मैं सही हूँ या नहीं।
जी, ईश्वर करे मैं जब ये कुंडली देखूँ तो मेरी प्रेडिक्शन गलत हो जाए और आपका ये शक ये भी गलत हो जाए, क्योंकि आप शक और यकीन की बात कर रहे हैं, कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ होगी, ज़रूर होगी। आप अपनी डिटेल्स, इन्होंने अपनी डिटेल्स भेजी है, किनकी भेजी है?
जी जी जी, अपने भी भेजिए, पति की भी भेजिए।
ठीक है, इनकी इन्फॉर्मेशन कंप्लीट है। सो आपकी कुंडली में देखते हैं कॉम्बिनेशन क्या है, और ऐसा मैं ईश्वर से प्रे ही करूँगा कि ऐसा कोई कॉम्बिनेशन ना निकले आपकी कुंडली में कि आपका जो शक है वो यकीन में बदल जाए, क्योंकि आप शक और यकीन की बात कर रहे हैं। सो प्रे यही है कि आपका घर बचे। सो जो भी होगा मैं आपको अप फ्रंट पे अपने हाथ से लिख के उसका हल या येस या नो जो भी है वो आपको भेजूंगा, तब थोड़ा सा वेट कीजिएगा। और अब कभी भी ऐसा देखिए, मैं जब बात करता हूँ ऐसे जब केसेस आ जाते हैं तो मैं कुंडली मैच मेकिंग की बात हमेशा करता हूँ। हमेशा मैच मेकिंग ढंग से ढंग से करवाया कीजिए। खाली गुण मिला लेने से, मांगलिक नॉन मांगलिक से, या लगन से लगन मैच करने से, या आपके वो थोड़ी सी चार राशियाँ मिल जाती हैं इकट्ठी, हाँ जी अठारह गुण मिलते हैं जी, इसके छत्तीस गुण मिलते हैं जी, बत्तीस गुण मिलते हैं, तो शादियाँ हो जाती हैं, मैक्सिमम डिवोर्स के कारण बन जाते हैं। सो मैच मेकिंग में ये चीज़ें भी देखनी होती हैं कि स्पाउस चीटिंग वाला तो नहीं है, आगे जाके चीट तो नहीं करेगा। राहु शुक्र कुंडली में इकट्ठे हों तो बहुत सोच समझ के कुंडली मैच कर, करनी चाहिए और उपाय शादी से पहले करा देनी चाहिए। सो uh, देखते हैं इनकी कुंडली में क्या निकल के आता है, डिटेल्स उन्होंने कंप्लीट भेजी दी हमें। सो, तब थोड़ा सा वेट कीजिएगा, आपकी मैं रिपोर्ट बनाता हूँ, चेक करता हूँ, उसमें जो भी होगा आपको उपाय के साथ मैं जरूर भिजवा दूंगा।
सो uh, आपको बता दिया गया है कि आप तक आपकी गुड लक रिपोर्ट जो है वो जल्दी पहुंच जाएगी। और जैसे जैसे एक और भी चीज़ होती है, Astro OPD एक और भी काम करता है कि वो केस की इंपॉर्टेंस भी समझता है, किसको किसकी कितनी जल्दी है और केस में कितनी सीरियसनेस है, उस चीज़ को भी समझा जाता है और उस हिसाब से भी रिपोर्ट की रफ्तार जो है वो बढ़ा दी जाती है। क्योंकि अगर आप डिस्टर्ब्ड हैं तो Sunil ji भी उस हिसाब से काम करते हैं और वो डिस्टर्बेंस अपने ऊपर भी ले लेते हैं कि मुझे इस पर काम करना है। और इसके बाद ये भी बात है कि अब ऐसा ना हो कि मैंने कह दिया कि आ, कुछ, क्योंकि प्रॉब्लम सबकी इंपॉर्टेंट है, सोल्यूशन सबको चाहिए, तो इसका मतलब ये नहीं कि हर किसी को एकदम से रफ्तार के साथ रिपोर्ट्स मिल जाएंगी। रश बहुत है, रिपोर्ट्स जो हैं वो एकदम से बनाना, हाथ से लिखना, ये सब उतना आसान नहीं होता है, फिर भेजना, सो हर चीज़ में वक्त लगता है। रश है ज़्यादा तो आपको थोड़ा पेशेंस जो है वो रखना पड़ेगा। आप सोचिए अगर आपकी जगह पे अगर किसी और की रिपोर्ट बन रही है और आपको इंतज़ार करना पड़ रहा है तो उसका फल आपको भी मिलेगा, क्योंकि तरजीह जो है वो किसी अगर और को मिली है तो इसका मतलब ये नहीं कि फल आपके तक नहीं आएगा। सो थोड़ा वक्त ज़रूर लगता है, लेकिन जब ये रिपोर्ट आप तक आएगी तो आपको वो कहते हैं ना, सब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, यानी सारी क्लियरिटी हो जाएगी, सब कुछ ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, जो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। तो अभी आप बात तो समझ ही गए हैं, तो अब जो प्रोग्राम में बारी है वो है टिप ऑफ द डे की।
हाँ, जो हमारा रिवायत भी है हमारी और हमारा वो भी है जो एक ड्यूटी भी बनती है।
<laughs> जी।
तो आज का टिप आ, उन लोगों के लिए जो बहुत स्ट्रेस से निकल रहे हैं, किसी भी वजह से स्ट्रेस से निकल रहे हैं और बहुत ज़्यादा इश्यूज आ रहे हैं, एक छोटा सा उपाय है, शुक्रवार को किया कीजिए। फाइनेंशियल इश्यूज भी अगर आपको फील होते हैं तो ये भी आप कर सकते, तभी कर सकते हैं। आप एक किसी भी थर्सडे से शुरू करके शनिवार कंटिन्यू करना आगे, किसी भी थर्सडे गुड़ का हलवा बनाइए, बना के थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डालिए उसके अंदर, किशमिश जरूर डालिए उसके अंदर। वो गुड़ का हलवा थोड़ा सा बनाना, थोड़ा सा, क्योंकि ये हमें चींटियों को खिलाना है। चींटियों को जो पेड़ के नीचे होते हैं कीड़े मकोड़े, उनके लिए आप सुबह गुरुवार को दिन स्टार्ट कीजिए, गुरुवार की सुबह को स्टार्ट कीजिए ये उपाय साढ़े पाँच से लेके नौ बजे तक कर दीजिए इसको। और इसको एक बार गुरुवार को शुरू करेंगे, उसके बाद शनिवार को रोज, हर शनिवार को कंटिन्यू इसको कीजिए, लगातार कीजिए। धीरे धीरे स्ट्रेस लेवल, धीरे धीरे फाइनेंशियल इशू जो है आपके वो थोड़े से कम होने शुरू हो जाएंगे।
तो फिर देखिए, इतनी छोटी सी बात है और आपके कितने बड़े इश्यूज जो है वो सॉल्व होने वाले हैं। खैर अभी वक्त है इजाज़त लेने का, लेकिन आपको अपना ध्यान अच्छे से रखना है और देखते रहना है Astro OPD. धन्यवाद।